नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9 news. sharjeel imam, जिसको लेकर और उनके बयान को लेकर हर कोई उनकी आलोचना कर रहा है, उनकी निंदा कर रहा है और कह रहा है कि उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। जेएनयू के पूर्व छात्र शरजील इमाम हैं जो नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ हैं और उसको लेकर तमाम लोग उनका विरोध करते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल उनका बयान ही कुछ ऐसा था, उन्होंने कहा था कि भारत को असम से अलग कर देना चाहिए, लेकिन क्या वाकई में उन्होंने ऐसा बयान दिया था? क्या वाकई में ये बयान सही है या गलत है? इसकी कोई अभी पुख्ता जांच तो नहीं हो पाई है और ना ही शरजील इमाम ने सामने आकर कुछ कहा है। लेकिन इन सब के अलावा आपको ये बता दें कि जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के छात्र और जामिया मिलिया इस्लामिया के छात्र अब शरजील इमाम के समर्थन में उतरे हैं और उन्होंने नारा लगाया है कि शरजील इमाम हम तुम्हारे साथ हैं, तुम आगे बढ़ो, ऐसे ही बढ़ते रहो। ऐसा जेएनयू की तरफ से छात्रों का बयान आया है। दरअसल ये बयान भी सही कहा जा सकता है क्योंकि अभी वो दोषी करार नहीं हुए हैं, उनके आ, सिर्फ आरोप लगा है कि उन्होंने ऐसा कहा है। अब वाकई में शरजील इमाम ने ऐसा कहा है कि नहीं कहा है, इसकी अभी जांच नहीं हुई है। हो सकता है वो कुछ और कहना चाहते हो, लेकिन लोगों ने उनकी बात का गलत गलत मतलब निकाल दिया। हो जाता है बड़े-बड़े मंच पर बड़े-बड़े पद पर धारण करने वाले अमित शाह जैसे लोग गलत बयान दे जाते हैं, नागरिकता संशोधन कानून को लेकर गलत आ, बोल जाते हैं, एनपीआर, एनआरसी और सीए को लेकर सही बयान और सही वक्तव्य पेश नहीं कर पाते, जिसको लेकर वो माफी भी मांगते हैं और ऐसे में ही उनके बयानों को बड़ा चढ़ाकर विवादों में नहीं घेरा जाता। तो ऐसे में शरजील इमाम हो सकता है कुछ और कहना चाहते हो, लेकिन उनके इस बयान को लेकर विवाद जो खड़ा हो गया है उसकी अभी जांच नहीं हो पाई है। जब शरजील इमाम खुद सामने आएंगे, शरजील इमाम, तो ही बता पाएंगे कि असल में ऐसा क्या कहा था उन्होंने जिसको लेकर विवाद खड़ा हो गया। अब यहाँ पर जेएनयू के छात्रों ने समर्थन किया है और एक छात्र के लिए एक छात्र संघ सामने आया है और दो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट अब उनके हक की लड़ाई लड़ रहे हैं और कहा कह रहे हैं कि उन्होंने कुछ गलत नहीं कहा है, शायद उनके बयान को गलत ले लिया गया है, कोई दूसरा रास्ता मोड़ लिया गया है, लेकिन ऐसे में उनका कोई गलत कदम उठाने का कोई भी मकसद नहीं था क्योंकि वो खुद ही नागरिकता संशोधन कानून का विरोध कर रहे हैं, तो ऐसे में वो ऐसे बयान को नहीं दे सकते हैं।
अब ऐसे में आपको बता दें कि जब जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में एक घटना घटी थी जहां पर कुछ नकाबपोश घुसते हैं और छात्रों पर हमला करते हैं, जिसमें छात्र संघ आयुषी घोष भी घायल हो जाती है, तो उसमें से दो आरोपियों ने अपनी सजा को कबूल किया था, जुर्म को कबूल किया था। वो दो नाम हैं रोहित शाह और अक्षत। उन्होंने कहा था कि जो घटना जेएनयू में हुई थी वो हमने करवाई थी, लेकिन इसको लेकर भी कड़ी कार्रवाई नहीं की गई है, ना ही उन्हें अभी पकड़ा गया है। तो वह ऐसे में जब जेएनयू के उन दोषियों को नहीं पकड़ा गया है जो खुद सामने बोलते हुए नजर आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये मुद्दे को भटकाने के लिए शायद वो जवाहरलाल नेहरू में जो हिंसा हुई थी उसको कहीं ना कहीं हटाते हुए यहाँ पर वो शरजील इमाम का मुद्दा लाना चाहते हैं। शायद हो सकता है कि इस बयान को ला के वो दूसरा मुद्दा साबित कर दें और ऐसे में जनता को ही गुमराह कर दें। तो शायद ये खेल छात्र अच्छे से समझ गए और वो शरजील इमाम के समर्थन में उतर आए हैं। अब ऐसे में तमाम मुद्दों को बहकाया जाता है, गुमराह किया जाता है। अब नागरिकता संशोधन कानून को ही देख लीजिए, अमित शाह कुछ और कहते हैं और पीएम नरेंद्र मोदी कुछ और बयान देते हैं। कभी कहा जाता है एनआरसी लागू नहीं होगा, तो कभी कहा जाता है कि सिर्फ इस राज्य को छोड़कर इन तमाम राज्यों में लागू होगा। तो आप यही देखिए कि वो अपने बयानों पर कायम नहीं है, आ, कहीं ना कहीं ऐसा बयान दे जाते हैं जो उन पर ही भारी पड़ जाता है। तो अब ऐसे में इमाम का ये बयान शायद लोगों को गलत लग रहा होगा, कहीं ना कहीं वो कुछ और कहना चाहते होंगे, इसलिए हो सकता है कि ये विवाद खड़ा हो गया है। अभी वो दोषी करार नहीं हुए हैं कि सिर्फ आरोप लगा है। आरोप में और दोषी करार देने में काफ़ी फासला होता है। अब ऐसे में आप हमें कमेंट बॉक्स करके ज़रूर बताएं कि शरजील इमाम ने वाकई क्या कहा था और जो कहा था कि आप उसके समर्थन में हैं, विरोध में हैं, क्या हो सकता है ऐसा कि बयान को कुछ और उल्टा घुमाकर पेश किया गया हो? क्या है आपकी राय, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं और देखते रहें SPN9news।